नमस्कार आपका यूनिक समचार में स्वागत है भारत के दस में सबसे बड़े इकाना स्टेडियम का हुआ नया नामकरण जी हाँ यह इकाना स्टेडियम लखनव में वस्तित है सुत्रों की माने तो बड़ी खबर आ रही है कि लखनव का इकाना स्टेडियम अब बन गया है अटल व्यारी बाजबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम जी हाँ आप सही सुन रहे हैं उत्तर प्रदेश की जोगी आदित्यनात सरकार ने एक बड़ा कदम उठाते हुए रज्यपाल राम नाइक की मंजूरी मिलने के बाद इकाना स्टेडियम का नया नाम करन भारत रतनशरी अटल व्यारी बाजबई कर दिया है चुकि आज इस मैदान में भारत और वेस्ट इंडीज के बिच मैच होने वाला है जो पहले इकाना स्टेडियम में होना था वा अब आजबे ये स्टेडियम में होगा दियान देने के बात्या है कि उत्तर प्रदेश की जोगी सरकार जो तमाम सहरों के पुराने नामों को उन्हें शौगात के रूप में देने वाली सरकार का गोरोप्राप्त कर चुकी है हत्वा कुछ पुराने सहरों के नामों को बदल कर विसिष्ट नामकरण कर रही है उसी सरकार ने आज भारत के दसमें सबसे बड़े इकाना स्टेडियम का नया नामकरण भारत रत्न अटल विहारी बाजपेई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम कर दिया है यह स्टेडियम पच्चास अजार सीटेड चमता वाला स्टेडियम है जो अपने आप में गौरो पूर्ण है